Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग ABCA T10 SPLASH की बात करेंगे, जो कि मैच होगा यहाँ पर combine school versus free town के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ग्रैंड लीग में पिक करेंगे, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटासी टीम देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आपको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट हम लोग इसी यूट्यूब चैनल पर कवर करेंगे। इसके साथ साथ आपको यहाँ पर BBL T20, इनके साथ यहाँ से BPL T20, इनके साथ यहाँ से साउथ अफ्रीका T20, ये सारे अच्छे मैचेस के वीडियो आपको यहीं पर मिल जाएंगे। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले आपको सब्सक्राइब कर लेना है। साथ ही मैं telegram channel से भी जुड़ जाएगा, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको telegram channel पर मिलने वाली है। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक अटैच किया हुआ है। इनकेस लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम में जाइए, सर्च करिए FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर मिल जाएगी। तो बात करें यहाँ पर सबसे पहले इस मैच की, तो ये मैच रात को 12 बजे Vivian Richards stadium north south Antigua West Indies में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट की बात करूँ तो यहाँ से रन्स ज़्यादा बनते नहीं है, 80 से 110 रन मैंने मेंशन किए, लेकिन 80 भी यहाँ से मैक्सिमम बनते हैं। कभी-कभी यहाँ से 40-50 में भी टीम ऑल आउट हो जाती है। सबसे पहले यहाँ से COS की बात करते हैं, जो कि 3 मैच खेली है, जहां पर तीनों ही मैच वो हार के आ रही है। एक्चुअली क्या है ना कि ये दोनों ही टीम जो है, ती-, दोनों ही टीम अभी तक तीन-तीन मैच हार के आ रही है, तो अपनी पहली जीत की तलाश में तो पूरा जोर लगाने वाली है। ओपनिंग में कौन है? जॉर्ज इरविन और यहाँ पर शेमर परेरा दोनों ओपनिंग करवा रहे हैं। इंपॉर्टेंस की बात करूँ तो देखो यहाँ पर नौ <clears throat> पहली दो मैच के अंदर नौ नौ रन किए, जो कि यहाँ पर काफ़ी अच्छे हैं। मैं मानूंगा कि क्योंकि ज़्यादा रन रन बनते नहीं है, अगर 9-10 रन भी मारता है तो काफ़ी अच्छा है। ऐसे ओपनिंग में आप लोग इनको लेके जा सकते हो। टीम की कप्तानशिप करवा रहे हैं, 61 मैच का अनुभव है, जहाँ पर 17 विकेट निकाले उन्होंने, 15 की एवरेज से 843 रन है। ठीक ठाक ऐसे 10-15 रन करता हुआ नजर आ सकता है, हालांकि कई बार ऐसे 15-20 या 20-25 रन भी इनसे हो सकते हैं। समर परेरा इस मैच की बात करूँ तो इस मैच में आपके लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप की बेस्ट चॉइस रहेगा। पहली मैच के अंदर 13 रन किए थे, एक ओवर की गेंदबाजी की जहां पर विकेट लेस रहा। इसके बाद बैटिंग से 0 पे आउट हो गया, फिर एक ही गेंद डाली जहां पर विकेट नहीं मिली। इसके बाद यहाँ से 15 रन किए, 2 ओवर्स की गेंदबाजी की जहां पर एक विकेट निकाला। तो एज अ प्लेयर इंपॉर्टेंट रहेगा, इवन कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लिए I think यहाँ से यही बेस्ट पिक रह सकती है आपके लिए। <clears throat> इनके अलावा यहाँ से जाविक टॉपिन को एज अ प्लेयर हम लोग लेके जाएंगे। 21 रन किए थे, 2 ओवर्स की गेंदबाजी की जहां पर एक विकेट निकाला। इसके बाद एक ओवर्स की गेंदबाजी की विकेट लेस, इसके बाद 2 ओवर्स की गेंदबाजी की विकेट लेस रहे। ओवरऑल 33 मैच के अंदर 26 विकेट है, करीबन 19 के एवरेज 577 रन है। तो ये दोनों इंपॉर्टेंस रहने वाले हैं। इन दोनों में से किसी को भी आप लोग ऐसे कैप्टन और वाइस कैप्टन के तौर पर ट्राई कर सकते हो, क्योंकि इन्हीं दोनों प्लेयर से उम्मीद है थोड़े बहुत रन करने की।
इनके बाद यहाँ पर मेले को जैकॉब्स ओके ओके रहेंगे, अगर कोई चॉइस ना मिले तो इनको ट्राई कर सकते हो, बाकी स्मॉल लीग के लिए ठीक ठाक भी है। यहाँ से यानिक वटेली की बात करूँ तो पिछली दोनों मैच के अंदर ठीक ठाक स्कोर करते हुए आ रहे हैं, ऐसे चौदह और तेईस। मैंने आपको शुरुआत में बताया कि दस पंद्रह रन भी अगर कोई प्लेयर कर लेता है तो काफ़ी अच्छे हैं, तो इनको हम लोग लेके जाएंगे एज अ प्लेयर अच्छा पिक रहेगा, क्योंकि साथ में एक एक ओवर्स की गेंदबाजी भी करवा रहे हैं। जेंडन हॉब्सन की बात करूँ तो ये ओके ओके रहेंगे यहाँ पर। डेविड डेविड रिचर्डसन की बात करूँ तो उन्होंने पहले पहली मैच के अंदर उन्होंने ओपनिंग करवाया था, इसके बाद पिछली दो मैच की बात करूँ तो काफ़ी नीचे खेल रहे हैं, रिस्क के तौर पर ट्राई कर सकते हो, डिफरेंस में ट्राई कर सकते हो। ग्लेन विलियम्स भी यहाँ से ओवर्स वगैरह करवा रहे, विकेट्स अभी तक मिली नहीं है, लेकिन यहाँ पर उम्मीद कर सकते हैं इनसे क्योंकि ओवर्स वगैरह करवा रहे हैं पूरी। ओवरऑल उनचालीस मैच के अंदर सत्ताईस विकेट है, बाकी और कोई चॉइस है नहीं, आप लोग इनके ऊपर भरोसा करना चाहते हो तो कर सकते हो। बाकी नोहा जेम्स नाइट और यहाँ पर एजैया एटवुड, इन दोनों को थोड़ा सा ऐसे फिर भी एटवुड को तो आप लोग ट्राई कर सकते हो, लेकिन नोहा जेम्स की बात करो तो ये ओके ओके रहेंगे। जैसे दजारी बार्थली ये भी कुछ खास नहीं है, यहाँ से विकेट कीपिंग सेक्शन से दिख सकते हैं आपको। अभी तक बैटिंग आई नहीं अभी तक पूरी तीनों मैच के अंदर, तो दे सकते हैं तो पॉइंट्स किससे दे सकते हैं आपसे, कैचिंग से स्टंपिंग से पॉइंट्स दे सकते हैं आपको। तो यहाँ से इंपॉर्टेंस की बात करूँ तो जो कि आपको लेके जाना ही है, तो एक तो ऐसे टॉप के तीन प्लेयर, ऐसे जॉर्ज इरविन, इनके साथ ऐसे समर फरेरा, इनके साथ ऐसे जैविक टॉपिन, ये तीनों को आपको लेके जाना है। इनके अलावा ऐसे वटली को आप लोग ले, ले सकते हो क्योंकि पिछले दोनों मैच के अंदर स्कोर वगैरह किया हुआ है उन्होंने। रिचर्डसन ने यहाँ पर पहली मैच के अंदर ओपनिंग किया था, इसके बाद नीचे खेले, और यहाँ से विलियम्स है, या इन दोनों में से किसी एक को ट्राई कर सकते हो। बाकी बेंच से कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टैट्स और उनके अपडेट वगैरह मिलेगा आपको टेलीग्राम में, तो जल्दी से जाके telegram channel को ज्वाइन कर लो। अभी के लिए बात करें हम लोग ऐसे एफ आर टी की, जो कि तीन मैच के लिए तीनों ही मैच हारती हुई आ रही है। ओपनिंग में कौन है तो जेरिल फिलिप्स और यहाँ पर जेवियर ड्यू दोनों ओपनिंग करवाए। इंपॉर्टेंस की बात करें तो Xavier Dew very important pick रहेंगे। I think यहाँ से कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लास्ट मैच के परफॉर्मेंस के बेसिस पर आप लोग इनको कर सकते हो। बीस रन किए, दो ओवर्स की गेंदबाजी की, जहाँ पर एक विकेट निकाला, और I think सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस वही होगा इन दोनों ही टीम को मिला के, तो हम लोग इनको एज अ प्लेयर के साथ कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। जेरिल फिलिप्स ने पहली मैच के अंदर सत्रह रन किए, एक विकेट निकाला। इसके बाद पिछली दो मैच के अंदर कुछ खास किया नहीं है। ओवरऑल आंकड़े अच्छे हैं, चौबीस मैच के अंदर पच्चीस विकेट है, करीबन सोलह के एवरेज से तीन सौ इकतालीस रन है, तो भरोसा करना चाहो तो इनके ऊपर कर सकते हो। इनके अलावा जैसे क्लेटन पाइने की बात करूँ, क्लेटन प्लाइने ने लास्ट मैच के अंदर एक ओवर्स की गेंदबाजी की, विकेट नहीं मिला। ओवरऑल 43 मैच का अनुभव है, करीबन 26 की एवरेज से 933 रन है। अभी देखो दोनों ही मैच के अंदर बंदे ने किया है वन डाउन, और पहली मैच की बात करूँ तो यहाँ पर चार रन किए, फिर यहाँ से इन्होंने पाँच रन किए। बैटिंग से कुछ खास किया नहीं, लेकिन ये उम्मीद कर सकते हैं क्योंकि ओवरऑल आंकड़े ठीक ठाक हैं। हालांकि कोई ज़्यादा स्कोर होता नहीं, वो तो मैंने आपको पहले बता दिया था कि कई बार ऐसे 40-50 में भी यहाँ पर टीम ऑल आउट हो जाती है। इनके अलावा ऐसे जामान्यूज फर्नांडिस एक अच्छी पिक रह सकती है। 58 मैच का अनुभव है, 65 विकेट है, करीबन 22 के एवरेज से 1306 रन है। भरोसा कर सकते हैं इनका पूरा तो पूरा भरोसा कर सकते हैं। जो लोग ग्रैंड लीग वगैरह खेलना चाहते हैं इनको कैप्टन और वाइस कैप्टन के तौर पर ट्राई कर सकते हो ग्रैंड लीग वगैरह में, स्मॉल लीग में बिल्कुल नहीं। Austin Richards as a player very important pick रहेंगे, 18, 12 और 13 जैसे स्कोर करते हुए आ रहे हैं। ओवरऑल 22 मैच के अंदर करीबन 32 के एवरेज से 575 रन है।
करीबन सोलह विकेट निकाले हो। टीम की कप्तानशिप करवा रहे हैं, one of the best player है इस टीम का, तो इनको आप लोग लेके जा सकते हैं। बाकी ऐसे किप बाल्टीमोर बाल्टीमोर ओके ओके रहेंगे। इनके अलावा ऐसे रोस्टन ट्राइस को आप लोग ट्राई करोगे, पिछले तीनों मैच के अंदर स्कोर अच्छा करते हुए आ रहे हैं। इस मैच के लिए शायद इनको बैटिंग से ऊपर भेजा जा सकता है, तो इनको ट्राई कर सकते हैं। इनके अलावा ऐसे हैरी हरीलाल ओके ओके रहेंगे। क्लेवर मार्टिन की बात करो तो क्लेवर मार्टिन पूरी ओवर्स करवा रहे हैं, ओवरऑल आंकड़े अच्छे हैं। ऐसे I think मैं शायद इनको लेके जा सकता हूँ। तेईस मैच के अंदर चालीस विकेट है, प्रत्येक मैच के अंदर इन्होंने दो दो ओवर्स की गेंदबाजी करवाई है। सेकंड लास्ट मैच की बात करो तो वहाँ पर उन्होंने एक ही ओवर्स की गेंदबाजी करवाई थी। विकेट के मामले में अभी तक उनको एक भी विकेट मिला नहीं है, तो फिर भी यहाँ से इनको लेके जा सकते हैं, क्योंकि I think इनके ऊपर आप लोग एक टाइम भरोसा कर सकते हो। नंथानील और यहाँ पर करीम रिचार्ड्स ओके ओके रहेंगे। इनके अलावा बेंच से कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टेट्स और उनके अपडेट वगैरह मिलेंगे आपको टेलीग्राम में। जल्दी से जाके telegram channel को ज्वाइन कर लो ताकि आपको आसानी से टिप्स वगैरह मिलती रहे वहाँ पर। तो अभी के लिए देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी रह सकती है, कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। तो बात करें यहाँ पर विकेट कीपिंग सेक्शन की, तो ऐसे आर ट्रिस फिलिप को मैं एक लेके जा रहा हूँ। आप लोग ऐसे जैकब को लेके जा सकते हैं। इन, इनके अलावा बार्टलेट काफ़ी नीचे खेलते हैं तो इनको लेके जाना रिस्की है। बैटिंग सेक्शन में यहाँ पर ए रिचार्ड्स है, इनके साथ ऐसे एक्स ड्रू है और यहाँ पर एक्स हॉप्सन है, तो इन दोनों को मैंने लिया हुआ है। बाकी यहाँ पर लोग, आप लोग यहाँ पर स्पाइने को ट्राई कर सकते हैं रिस्क के तौर पर। अदरवाइज ऐसे अट्टावुड है, इनको रिस्क ले, लेना चाहते हो तो ले सकते हो। ऑलराउंडर सेक्शन में यहाँ पर जे फिलिप रहेंगे, इनके साथ ऐसे जेवियर टॉपिन रहेंगे, इनके साथ डी रिचर्डसन को मैंने लिया है। आप लोग ऐसे डी रिचर्डसन की जगह पर जे फर्नांडिस को ले सकते हैं। मुझे यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि एक बार फिर से बैटिंग से इनको ऊपर भेजा जा सकता है। इसके साथ यहाँ पर एस परेरा को लिया हुआ है, आप लोग इन दोनों में किसी जगह पर यहाँ पर फर्नांडिस को ले सकते हैं। बॉलिंग सेक्शन में सी मार्टिन है, जी विलियम्स है और वाई वटली हमारी टीम के अंदर रहने वाले हैं। यहाँ पर आप लोग कुछ खास रिस्क लेने की ज़रूरत है नहीं, बहुत ज़्यादा रिस्क खेलो तो यहाँ से इनको ट्राई कर सकते हो। बाकी टीम की बात करूँ तो टीम कुछ इस तरह से रहेगी। देखो इस मैच में कैसा है ना कि जो यहाँ से मीन्स के जो सिलेक्टेड प्लेयर हैं ना वही ज़्यादातर परफॉर्म देते हैं। बाकी आपने देखा दोनों ही टीम के अंदर कुछ खास पोटेंशियल है नहीं बैटिंग लाइनअप में, बैटिंग लाइनअप में तो बिल्कुल भी नहीं है। हालांकि फिर भी बॉलिंग से थोड़े बहुत पॉइंट्स भी देते थे, एक दो विकेट निकाल के। इसके लिए जो भी सिलेक्शन वाइज है वहाँ पर ही ज़्यादा फोकस करिए। ग्रैंड लीग वगैरह खेलते हैं तो आप लोग अपने अकॉर्डिंग रिस्क ले सकते हैं। मैंने सारे प्लेयर्स के बारे में ऑलरेडी बता दिया हुआ है। बाकी मेरी टीम की बात करूँ तो मेरी टीम कुछ इसी तरह से रहेगी। मैं कैप्टन करूँगा यहाँ पर एक्स ड्यू और वाइस कैप्टन यहाँ से जेस फिलिप को किया हुआ है। अदर ऑप्शंस की बात करूँ तो एस पेरेरा को आप लोग कैप्टन और वाइस कैप्टन के तौर पर ट्राई कर सकते हैं। इनके अलावा यहाँ से बाकी सारे ऑप्शन जो है बहुत ज़्यादा रिस्की है, तो अपने अकॉर्डिंग जो भी रिस्क ले सकते हो ले सकते हो। बाकी अभी के लिए मेरी टीम कुछ इसी तरह से रहेगी। याद रहे जो टीम है डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम में मिलने वाली है फाइनल लाइनअप के बाद, तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, इनकेस लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम में जाइए, टेलीग्राम में जाके सर्च करिए FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर दी जाएगी। या अगर वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आगे आने वाली और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में एक नए सरप्राइज वीडियो के साथ। तब तक आपको करना क्या है, आपको अच्छे से वीडियो को देखना है। भाई देखो, मैंने आपको पहले ही बता दिया कि वीडियो को आप लोग अच्छे से देखिए। सारे प्लेयर्स के बारे में मैंने बताया है, आप लोग यहाँ से चार, दो, तीन या तीन चार कॉम्बिनेशन भी ग्रैंड लीग के बना लेते हो तो इस मैच के लिए यहाँ पर आ, सही रहेगा, क्योंकि ये जो मैचेस होते हैं जहाँ पर सिलेक्शन वाइज प्लेयर वाइज ज़्यादा खेलते हैं तो इसमें थोड़ा बहुत ही आपको चेंजेस करके तीन चार टीम बनाने की रहेगी। तो ये कुछ करना चाहते हो तो ग्रैंड लीग वगैरह खेल सकते हो। बाकी पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छे से एनालिसिस करो, अच्छी टीम बनाओ, अच्छी विनिंग करते रहो। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।